Everyone, I am Neha and welcome back to my channel. I am here with a new topic, so let's begin. तो आज का हमारा टॉपिक है level of processing Craik and Lockhart के अकॉर्डिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो 1972 में craik and Lockhart ने level of processing model को दिया, जो LOP के नाम से भी जाना जाता है, और ये अगेंस्ट था boxes in the head scheme of memory. जो मॉडल्स दिए थे बॉग एंड नॉर्मन ने, एटकिंसन और शिफरिन ने मॉडल्स दिए थे, उसको बॉक्सेस मेमोरीज भी, बॉक्सेस मेमोरीज भी कहा जाता है। उसी के अगेंस्ट में इन्होंने अपना model प्रेजेंट किया था। इन्होंने बोला कि मैं उसे और अच्छे से डिस्क्राइब कर सकता हूँ कॉन्सेप्ट ऑफ मेमोरी को based on level of processing. तो इन्होंने जो जनरल आइडियाज़ दिए वो बेस्ड थे shallow sensory analysis and proceeding to deeper पे। तो चलिए पहले जान लेते हैं कि शैलो प्रोसेसिंग और डीप प्रोसेसिंग क्या होती है। तो शैलो प्रोसेसिंग वो है जो हम ऊपर ऊपर से जान लेते हैं, मीन्स कि जो हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी में रह जाता है वो इन्होंने एक शैलो प्रोसेसिंग का नाम दिया। जैसे कि हम in class physically present but mind is not there, means कि हम क्लास में तो हैं बट हमारा माइंड वहाँ पर नहीं है, तो हम उस मेमोरी को लॉन्ग टर्म मेमोरी में कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे, ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे, जिससे कि हम उसको बाद में रिकॉल नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ हमारी शैलो प्रोसेसिंग के अंडर में आती है। डीप प्रोसेसिंग वो होती है कि जिसके बारे में हम ऑलरेडी जानते हैं और फिर और उसको जानने की कोशिश करते हैं या जानना चाहते हैं, तो ये हमारी डीप प्रोसेसिंग में आती है। जैसे कि ग्रेजुएशन में हमने psychology पढ़ी और फिर हम उस और जानने के लिए और पढ़ने के लिए जब हम उस पीजी करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, तो वो हमारी डीप प्रोसेसिंग में आता है। है कि डीपर प्रोसेसिंग कैसे होती है, तो सिमेंटिक और कॉग्निटिव एनालिसिस भी इन्होंने दिया। तो इन्होंने एग्जाम्पल दिया एक कि जब हम किसी लेटर को आइडेंटिफाई करते हैं, पैटर्न्स को आइडेंटिफाई करते हैं, तो जब उसको हाईएस्ट लेवल पे जाते हैं तो फिर वर्ड जो लेटर होता है हमारा वर्ड में कन्वर्ट होता है, फिर सेंटेंस में कन्वर्ट होता है, then इमे फिर इमेजेस के थ्रू हम स्टोरीज में कन्वर्ट हो जाता है, तो वो हमारे डीपर लेवल तक पहुंच जाता है, जो हम सब्जेक्ट पास्ट एक्सपीरियंस से सीखते हैं, जिन्होंने वर्ड्स जो हैं वो पास्ट एक्सपीरियंस में सीखे हैं।
तो craik and Lockhart ने ये व्यू दिए कि हम मीनिंगफुल मीनिंगफुल लेवल को परसीव करने में कैपेबल हैं। हम पहले क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को पहले एनालाइज करते हैं मोर प्राइमेट लेवल पे, और लेवल जो होते हैं फिर उसके बाद हमारे इंफॉर्मेशन होती है, प्रोसीड होती है, और जो मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन होती है वही डीपर लेवल तक जाती है। जो मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन नहीं होती है वो शैलो लेवल तक रहती है और वो लॉस हो जाती है।
एंड Lockhart के आइडियाज़ से मिलता जुलता एक और भी क्लोज़र model था, जिसमें आ, हमारे बुक में मेंशन है, जो एक फिगर के थ्रू एक्सप्लेन किया गया है। इसमें ये बताया गया था कि जब मेमोरी एक्टिवेट होती है तो टू काइंड ऑफ की रीडिंग होती है, एक होती है प्रूफ रीडिंग और एक होती है जिस्ट। तो प्रूफ रीडिंग में ये होता है कि हम पैराग्राफ को देखते हैं और उसकी मिस्टेक्स को, मतलब कि अगर स्पेलिंग, पंक्चुएशन, इस चीज़ को हम देखते हैं। और जिसमें ये होता है कि उस पैसेज को रीडिंग करके हम समरी को जानते हैं कि एक्चुअली में उस पैसेज में है क्या। तो इन दोनों में ये दोनों मेमोरी एक्टिवेट होती हैं। अब इसमें क्या है कि हमारा जो इलेबोरेट रिहर्सल है ये टू टाइप से होता है, एक विजुअल होता है और एक वर्बल होता है। तो हम विजुअल मीन्स हम पैसेज को देख रहे हैं और वर्बल मीन्स हम उसको रीड कर रहे हैं। तो ये इलेबोरेट रिहर्सल हो रही है हमारी। और मेंटेनेंस रिहर्सल जो है उसका मतलब ये है कि हम उसको रीड कर रहे हैं
बार बार, तो वो हमारा उसमें सिमेंटिक या फिर शैलो शैलो प्रोसेसिंग जो है या फिर मेंटेनेंस रिहर्सल हो रही है। मीन्स कि ऊपरी लेवल पर हम उसको समझ रहे हैं कि हाँ ये चीज़ क्या है, उसकी समरी को। तो ये एक पैराग्राफ के थ्रू ये एक्सप्लेन गया, किया गया है कि अगर हम किसी पैसेज को रीड करते हैं तो फिर उसमें दो तरह की मेमोरी एक्टिवेट होती हैं, एक होती है प्रूफ रीडिंग और एक होती है जिस्ट। और जिसमें इन दोनों में किस तरीके से मेंटेनेंस रिहर्सल इन्वॉल्व होता है, मीन्स डीपर लेवल इन्वॉल्व होता है और इलेबोरेट रिहर्सल इन्वॉल्व होता है। इलेबोरेट इलेबोरेट रिहर्सल इस तरीके से इन्वॉल्व होता है कि हम विजुअली और वर्बली उस चीज़ को देख रहे हैं और मेंटेनेंस रिहर्सल की शैलो लेवल पे हम उस चीज़ को जान पा रहे हैं ऊपर ऊपर तरीके से। बट अगर हम उसी चीज़ को रिपीट कर रहे हैं तो वो हमारी चीज़ें डीपर लेवल में पहुंच जाएगी। तो मैंने बहुत ही शॉर्टली इसको एक्सप्लेन कर दिया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
तो level of processing versus information processing का यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन दिया है बुक में। तो इसको यहाँ पर जैसे कि पहले इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग कैसे होती है, स्टिमुलस से हमारे सेंसेस में, सेंसेस मेमोरी के थ्रू थ्री टू सेवन यूनिट्स जो इंफॉर्मेशन होती है वो फाइव टू थ्री सेकेंड के लिए होती है। अगर हम अटेंशन देते हैं तो वो हमारे वर्किंग मेमोरी यानी शॉर्ट टर्म मेमोरी में जाती है। अगर हम अटेंशन नहीं देते हैं तो वो हम लॉस करने लगते हैं। अगर मान लीजिए अटेंशन दिया और हमने उसको रिहर्सल मेंटेन करके रखा तो एनकोड होके वो मेमोरी एनकोड होके कंसोलिडेट होकर हमारे लॉन्ग टर्म मेमोरी में जाती है। और फिर अगर हम कभी रिकॉल करते हैं और रिट्राइवल करते हैं न्यू इन्फॉर्मेशन से पुरानी इन्फॉर्मेशन का, तो उसमें भी रिस्पॉन्स होता है, उसको रिट्राइव करते हैं और इस तरीके से मेमोरी परमानेंट हमारे लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर हो जाती है। बट CRAIK and Lockhart ने क्या किया, जस्ट सच ए पोजीशन, मतलब कि कुछ वर्ड्स लिए और बस उन्होंने इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल को क्रिटिसाइज़ किया है। इस मॉडल को ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्लेन नहीं किया। मेन पर्पस उनका था क्रिटिसाइज़ करना। तो जब इन्होंने इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के मॉडल्स को क्रिटिसाइज़ किया तो फिर इनके भी प्रोसेस जो level of processing दिए थे क्रिटिसाइज़ किया गया, क्योंकि ज़्यादातर इन्होंने क्या किया था, कोई कन ज़्यादा कंक्लूज़न नहीं दिया था अपने मॉडल में, और जो भी इन्होंने दिया अनटेस्टेबल था और अनक्लियर था, और जो इनका डीप प्रोसेसिंग था वो एक तरह से फेलियर था, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हम कोई चीज़ रिकॉल करें वो बहुत ही डीप लेवल में जाके रिकॉल करें, हम नॉर्मल भी रिकॉल कर सकते हैं। जैसे कि अगर हमें टाइपिंग करनी है तो हम नॉर्मली बैठेंगे और टाइपिंग शुरू कर देंगे। ये हमारे कॉन्शियस माइंड में रहती हैं चीज़ें जो हमें डीप में जाके रिकॉल नहीं करनी होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हमें कार चलानी होती है तो हम डीप में जाके रिकॉल नहीं करते हैं, हम सिर्फ चलाना शुरू करते हैं और हमारे कॉन्शियस माइंड में सारी इंफॉर्मेशन ऑलरेडी रहती हैं और वो ऑटोमेटिक हम उस चीज़ को करने लगते हैं। तो इस वजह से इनकी मॉडल को क्रिटिसाइज़ किया गया। 1975 में CRAIK एंड टर्नविल ने भी कुछ आइडिया दिए इससे रिलेटेड। उन्होंने दिया कि डीपली प्रोसेस जो होती है वो उस चीज़ को हम रिकॉल कर पाते हैं, जो कम प्रोसेस होती है, मीन जो शैलो लेवल पे प्रोसेस होती है उस इंफॉर्मेशन को हम रिकॉल नहीं कर पाते हैं। तो जो सब्जेक्ट है वो किस वर्ड से, रेट से, स्ट्रक्चरल, फेनोमिक, सिमेंटिक एस्पेक्ट से, <coughs> सॉरी, इन वर्ड से क्या होता है, रिकॉल कर पाता है।
तो इन्होंने काफ़ी सारे डेटा शो किए थे जिसमें बताया था डीपर प्रोसेसिंग जो होती है वो लॉन्गर टू एकम्प्लिश होती है और रिकॉग्नाइजेशन जो होता है एनकोडिंग वर्ड्स वो हमारे हमारे जो यहाँ पे ये मतलब है कि जो सिमेंटिक आस्पेक्ट होते हैं वही मीन्स कि हम जो जो मीनिंगफुल चीज़ें होती हैं, इंफॉर्मेशन होती हैं, वही हम अपने माइंड में स्टोर करते हैं। जो मीनिंगफुल स्ट्रक्चर या फोनेमना होता है उसको हम डीपली लेवल पे नहीं जाते हैं, सिर्फ शैलो लेवल पे इंफॉर्मेशन को प्रोसीड करते हैं। तो ये था इनका craik and Lockhart के अकॉर्डिंग इनका level of processing. I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया हो। तो घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, सीखते रहिए, मेरी वीडियोस को देखते रहिए। Thanks for watching.